उम सिरीगनी सैनम दोस्तू एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तू आज एकीस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 30 अक्टूबर बुद्वार के रासी फल के बारे में कि हा दिन कुम्बराशी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पा पूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चैनल दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा कुम्ब रासी वालों के लिए बुद्दवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आपके मित्रों का आपको भरपूर शयोग प्राप्त होगा जो आपको काफी सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ने के लिए काफी प्रुत्साहित करेंगे दोस्तो आपको अपने करचित्र में आज कई कारों के लिए अधिक अनुकूलता महसूस होगी दोस्तो आज का दिन आर्थिक दरश्टी कौन से आपके लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो आपकी आर्थिक इस्तिती में काफी अनुकूल बदलाव आएंगे और आपके वेविसाय में विवरत दी होगी आमंदनी के स्रोत में इजाफा होगा और आप आर्थिक तोर पर आज अच्छा समंजस बना कर रख पाएंगे दोस्तो आपकी मुलाकात अपने मामा और मौशी के परिवार से आज हो सकती है जिन से मिन कर आपको काफी खुसी होगी और वहें आपके किसी काम में काफी मदद भी करेंगे जा दोस्तो साथी साथ धर्मिक क्रिया कलापों में विविरत दी होगी और आप उनके ऊपर खर्च भी कर सकते हैं शंगर्स करने के बाद कारों में आपको सफलता आज अवस्य ही प्राप्त होगी यदि आप किसी यात्रा के लिए जाने के इक्षा रखते हैं तो वह भी प्रियास करने में आपको सफलता मिलेगी यदि आप कारे छित्र में अपनी मेहनत जारी रखते हैं तो उसका सुबभल आपको अवस्य ही प्राप्त होगा दोस्तों यह आप मान कर चलिए कि आज का समय पूर्ण रूप से आपके लिए हैं बस आपको अपना अच्छा प्रदसन प्रतेक छित्र में देना होगा ताकि आप उसके पेरिणाम सरूप प्राप्त हुए हर सुक को जनोबल भी बढ़ेगा जिसके करण आप काफी उत्सा में रहेंगे और अपनी उरजा के बल पर आप हर चुनोतियों का डट कर शामना भी करेंगे और उस पर आपको शफलता भी प्राप्त होगी जिससे आपके खुसी दूग नहीं हो जाएगी और आपका दिन काफी समस्याओं का हल निकालें और समस्याओं को हल करने के लिए प्रियाप्त संसादनों को जुटाएं दोस्तों परिवारिक जीवन में आज चिंताओं की व्रद्धी हो सकती हैं यदि आप सब को साथ लेकर चलेंगे तो समस्याओं धीरे-धीरे काबू में आ जैंगी या दोस् मानसिक असांती तथा तनाव पूर्ण इस्तितियां जादा हो सकती हैं इसलिए किसी भी तरह का ठोस निर्ण लेने से पहले आपको कई बार सोच विचार आवस्थ से ही कर लेना होगा यह आपके लिए काफी फाइदेबंद साबित होगा दोस्तो साती सात क्रोध पर नियंतन एम वानी पर आपको आज सैयम रखनी की अतियाव शक्ता है अन्यता विवाद की इस्तितियां बन सकती हैं परिवार का माहौल आपके अनुकूल रहेगा लेकिन ध्यान रहें कि आपकी बातों से किसी को ठेस ना पहुँचे जिया दोस्तो अगर आप परिवार को जोड़ कर रखना चाते हैं तो आपको अपने जीवन में कुछ समझोतों के लिए तयार रहना होगा अन्यता इस्तिती आपके नियंतन से बहार हो सकती हैं आपको परिवार के लोगों के साथ धन सम्मंदित समस्याओं को भी सुल जाना होगा और अपनी और से अधिक से अधिक योगदान करने के लिए भी तैयार रहना होगा दोस्तो साथी साथ उच्च सिक्षा के लिए प्रियासरत लोगों को भी अभी थोड़ा प्रियास और जारी रखना होगा तथा प्रितिक्षा करनी होगी क्योंकि फिलाल उनके लिए अधिक अच्छा आफसर दिखाई नहीं दे रहा लेकिन आपको हिम्मत हारने की बिल्कुल भी आवश्कता नहीं है क्योंकि मेहनत कभी व्यर्थ नहीं जाती दोस्तो बात करते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसी रहने वाली हैं दोस्तो यदि आप अपने प्रेमी प्रेमी का क प्रपोज करना चाते हैं तो कर सकते हैं या फिर अपने मन की बात शेयर करना चाते हैं तो वह भी कर सकते हैं इसके लिए समय काफी अनुकूल हैं दोस्तो आज आपके प्रेम संबंद काफी मजबूत होंगे आपसी संबंदों में गहनिश्टता आपको एक नई इस्पूर् प्रदान करेगी जीवन साती का भी आज आपको पूरा शहयोग प्राप्त होगा साती सात विवायत जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो बात नक्षत्रों के अनुकूल रहने से आस्मिक धनलाब के भी आज अनेको योग बन रहे हैं। दोस्तो आपको पैसे के लेंदेन में भी अधिक फायदा होगा। रुके हुए सभी कार रहे हैं आज आपके पूर्ण होंगे और धनलाब की आज अच्छी इस्तिती रहेगी जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा। दोस्तो वैपार विस्तार की आज आप नहीं योजनाएं बनाएंगे। वैपार को लेकर भी आज आप किसी यात्रा पर जा सकते हैं जो आपके लिए काफी लाबदाइक साबित होंगी। दोस्तो साथी साथ आज आप प्रॉपर्टी मे भी निवेस कर सकते हैं जो भविस्ते में चलकर आपके लिए काफी लाबदाइक साबित होंगे। नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन भहुती अच्छा दिन रहने वाला है। दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है। दोस्तो यदि आप उम्र दराज हैं तो संभव है कि आज आपको कुछ सेयत के मामलों में अधिक नियमित होने की आवशक्ता पढ़ सकती है जिससे आज आपको कुछ योगा सुनों का भी सहारा लेना पढ़ सकता है और साथिसाथ आपको अपने खानपान पर भी विशेश रूप से ध के लेते हैं आज आपके लिए विशेश रूपाय क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदी से निर्वत रहोने के बाद एक नारियल लें या दोस्तो इसके बाद आप इस एक नारियल को कुछ दक्षणा के साथ मंदिर में जाकर भगवान श्री गनेश जी को अरपित करें औ और विग्न हर्ता गनेश श्रोत का पाठ करें या दोस्तो ऐसा करने से भगवान श्री गनेश जी बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशाने चल ले ही हैं समस्त परिशाने कंत करेंगे और आपको जल्द ही ना भूले धन्यवाद